Hello viewers, I SusantaSahoo, teacher in Social Studies. Welcome you all to class 6, History, chapter number 4. And fourth chapter it is What Books and Burials Tell Us. हमको किताब और जो बरियल, बरियल जहाँ डेड बॉडी को रखा जाता है, हम कह सकते हैं आजकल जो बक्सा में रखते हैं, क्रिश्चियनिटी रिलीजन का सबसे ज़्यादा वो यूज करते हैं। और अगर हम बात करेंगे तो जो पिरामिड होता था मिसर, मिसरियन जो उस समय में वो भी बात यूज करते थे। तो हमारे किताब में जो बरियल के बारे में है, ये पत्थर से बना हुआ मेगालिथ, बड़ा बड़ा स्टोन से ये बनता है, हम पढ़ते हैं। चलो शुरुआत करते हैं। इंट्रोडक्शन फर्स्ट। आपके क्लास का जैसे अलग-अलग दोस्त होते हैं, ऐसे आपके एक दोस्त है मैरी, ये लाइब्रेरी में अंदर वो लाइब्रेरी जाके देखी, आ, बहुत सारे किताब है लाइब्रेरी में। तो अलग-अलग तरीका का, जैसे कि जीके बुक होता है, आपका टेक्स्ट बुक होता है, स्टोरी बुक होता है, न्यूज़पेपर होता है। तो इसमें उनको लगा, वो देखी, she found the library was much larger than their classroom. वो देखी कि उनका जो क्लासरूम है, लाइब्रेरी तो बहुत बड़ा है यार। फिर सेकेंड पॉइंट में वो देखी कि there was, there were so many shelves. Shelf का मतलब जैसे कि रैक होता है किताब रखने का, ठीक है। तो full of books. In one corner was a cupboard filled with large old volumes. Volumes जैसे कि part 1, part 2, part 3 ऐसे करके सब रहता है, पार्ट पार्ट। नंबर 3 में बताया जा रहा है, seeing her trying to open the cupboard the teacher said. वो जाके मैरी जाके किताब ओपन कर रही थी, टीचर ने बोले that cupboard has very special books on different religions. ये जो कपबोर्ड है, जो रैक है, उधर रिलीजन के बारे में, मतलब धर्म के बारे में ये सब किताब हैं। Number 4, did you know that we have a set of, uh, the Vedas? उनको पूछा गया, आपको पता है क्या हमारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेदास है, जो शास्त्र का हम बात कर रहे हैं। नंबर 5 में पूछा गया, what are the Vedas, Vedas क्या होता है। तो इसमें देखेंगे हम नंबर 6 में, मेरी वंडर्ड, वो फील की वो वेद क्या होता है, उनको पता नहीं था। तो चलो जानकारी लेते हैं वेद होता क्या है। लाइब्रेरी का ये जो किताब है रिलीजियस के, रिलीजन के ऊपर, रिलीजियस बुक्स, चलो देखते हैं। One of the oldest books in the world, world में सबसे पुराना किताब उससे एक है। क्या है वो? पॉइंट नंबर 1 में देखते हैं, you may have heard about the Vedas. आप लोग भी आपका ग्रैंड पेरेंट्स हो, आपका कहीं पापा हो, मम्मी हो, अंकल हो, आंटी हो, आप वेद के बारे में सुने होंगे। फिर भी वेद क्या होता है, कितना तरीका का होता है, कितना प्रकार का होता है, थोड़ा देखते हैं। There are 4 of them.
वेद चार टाइप का होता है। पहला हुआ द ऋग्वेद, दूसरा द सामवेद, तीसरा यजुर्वेद, चौथा अथर्ववेद। तो ये चार वेद होता है। सबसे पुराना जो है नंबर थ्री देखो, the oldest Veda is the Rigveda, composed about 3500 years ago. 3500 साल से पहले ही लिखा गया था। कितना पुराना है सोचो। Number four, the Rigveda includes more than a thousand hymns, जो हम श्लोक कहते हैं, और सूक्त जिसको वेल सेड, जिसका मीनिंग है वेल सेड, ये जो लिखा गया है उन ऋषि लोगों के द्वारा, ब्रह्मा हम कह सकते हैं। The Rigveda was recited, Rigveda जो होता था वो गाया जाता था, and heard rather than read, इसको पढ़ा नहीं जाता था, ये ऋग्वेद जो है वो गाया जाता था, सुना जाता था। मतलब आ, कोई ब्राह्मण लोग या कोई हायर कास्ट का लोग उस समय में पढ़ते थे और लोग बाकी लोग सुनते थे। These hymns are in praise of various gods and goddesses. ये जो श्लोक था, ये जो हिम्स था, बहुत सारे तरीका का देवता और देवी माँ के बारे में बताया गया है। Three gods are specially important, उसमें बताया गया तीन गॉड जो हैं सबसे इम्पोर्टेंट है, अग्नि जो कि द गॉड ऑफ फायर, और इंद्र जो कि द गॉड ऑफ रेन, और ए वार गॉड, वार गॉड जो होता है युद्ध के लिए बहुत मदद करता है during the time of fighting, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आगे देखते हैं, how do historians study the Rigveda. Historians लोग ऋग्वेद को कैसे पढ़े और हिस्टोरियंस लोगों को ऋग्वेद कैसे मदद किया इंफॉर्मेशन कलेक्शन करने के लिए। चलो देखते हैं पहला number point, while studying about the past, जब हम पास्ट के बारे में पढ़ाई करते हैं, हमारे जो मतलब जो पल गुजर चुका है, हिस्टोरियंस एग्जामिन्ड रिटन सोर्सेस। हिस्टोरियंस लोगों को ढूंढना पड़ता है क्या रिटन डॉक्यूमेंट हमारे पास क्या है, चाहे पाम लीफ के ऊपर लिखा हुआ हो जो क्या मानुस्क्रिप्ट कहते हैं, चाहे कोई पत्थर के ऊपर, कोई पहाड़ के ऊपर, कोई गुफा के ऊपर जिसको हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं, तो ये सब डॉक्यूमेंट इनको ज़रूरत होता है। ऐसे ही किताब का ज़रूरत। दे स्टडीड द ऋग्वेद, तो उनको ऋग्वेद पढ़ने के लिए मिला। Number three, most of the hymns in Rigveda were in the form of dialogues. Dialogue जैसा होता है, स्टेटमेंट जैसा होता है, वैसे ही देखने के लिए मिला। Number four, historians study this dialogues to arrive at conclusions. कोई भी चीज़ का कंक्लूजन, फाइनल स्टेटमेंट या फाइनल डिसीजन कोई हो तो ये ऋग्वेद का हेल्प लेते थे, उसका मदद लेते थे, उनको बहुत मदद करता था हिस्टोरियंस को, तो ऐसे ही ऋग्वेद पढ़ते थे। आगे देखते हैं, cattle, horses and chariots. Cattle जो होता है गाय, हॉर्सेस होता है जो घोड़े, और चैरियट्स जो रथ, जो युद्ध के लिए यूज होता है रथ। Number one, most prayers in the Rigveda are for cattle. गौ माता हम कहते हैं।
और कैटल के बारे में होता है, चिल्ड्रन के बारे में और हॉर्सेस के बारे में। तो ऋग्वेदों में ये तीन के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब किया गया है। Number two, horses were yoked to chariots and used in battles. Battle जो युद्ध होता था, हॉर्सेस को, घोड़े को यूज किया जाता था, उसके साथ साथ रथ होता था जो कि चैरियट, चैरियट का मतलब रथ। Number three, battles aimed to capture. Battle जो होता था क्यों होता था? कैप्चर करने के लिए, कब्जा करने के लिए। क्या कब्जा करने के लिए? कैटल, लैंड जो जमीन, पास्चर जो कि जहाँ गाय, जो गोट, शीप, ये सब उनका एरिया होगा चरने के लिए। देन वाटर एंड पीपल, तो ये सब के लिए कैप्चर करने के लिए यूज होता था। Number four, a portion of the wealth was used for performing yajnas. राजा लोग जो होते थे, जो टैक्स कलेक्शन करते थे, यज्ञ भी करने के लिए कुछ पैसा खर्चा करते थे, सैक्रिफाइस परफॉर्म करते थे यज्ञ। यज्ञ आपको पता है ब्राह्मण लोग जो करते हैं, ओम अग्नेय स्वाहा, ओम इंद्रदेवाय स्वाहा, ऐसे बोलते हैं, आप लोग पता होगा। तो इसमें बताया गया है फायर को नाम के, भगवान के नाम में घी देते हैं, ग्रेन्स देते हैं, कभी-कभी बलि देते हैं। अलग-अलग एरिया में अलग-अलग सब ट्रेडिशन है, बलि प्रथा जो है वो भी यूज किया जाता है, राइट। अभी देखेंगे कि ऐसा क्या-क्या शब्द है जो कि और लोगों के बारे में बताता है। वर्ड्स टू डिस्क्राइब पीपल, ऐसा कुछ वर्ड है जो कि लोगों को बताता है। कैसा वाला देखते हैं, there are several ways of describing people. कैसा टर्म है, कैसा उनका देख लेते हैं। द वर्क दे डू, जो काम वो करते हैं। द लैंग्वेज दे स्पीक, जो भाषा वो बोलते हैं। The place they belong to, कौन सा जगह से आते हैं वो। देयर फैमिली, उनका परिवार। देयर कम्युनिटीज, उनका जो समाज। कल्चरल प्रैक्टिसेस, उनका जो पूजा करने का तरीका, प्रेयर करने का तरीका, सेलिब्रेशन, उनका जो फेस्टिवल्स होता है वो तरीका, इसको कहते हैं कल्चरल प्रैक्टिसेस। तो ये सब जो होता है उनको बताता है कैसा कैसा टर्म सब यूज होता है। देखेंगे हम द प्रीस्ट, पहला वाला हुआ प्रीस्ट। प्रीस्ट जो पूजा करते हैं, ठीक है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते विश्वरूपाय, ऐसा। तो प्रीस्ट जो होते हैं, जो उनको ब्राह्मण से बोला जाता है, who performed various rituals and the raja, जो राजा लोगों का सबसे ज़्यादा, जो उनका, उनको जो ज़्यादा पैसा मिलता था, गिफ्ट मिलता था, कुछ राजा जब खुश हो जाते थे ब्राह्मण को सब देते थे। नंबर टू, और दूसरा रहा जन। जन का मतलब क्या रहा है उधर, Which still use in Hindi and other languages, people हम कह सकते हैं। नेक्स्ट द अदर वाज विश। विश का मतलब क्या होता है? वैश्य। वैश्य जो शब्द है विश आया है। लेटर द टर्म दास, फिर दास एक शब्द है जहाँ दास और जो मेल लोगों का जो काम करते हैं, काम करने वाले होते हैं दास, जो सर्वेंट हम कहते हैं, स्लेव कहते हैं, और फीमेल होते हैं तो दासी बोलते हैं। तो ये सब अलग-अलग नेम सब जानने लगे। एक वर्ड, ये वर्ड से पता चलता है कि ये लोग क्या काम करते हैं, राइट। आगे देखते हैं salient sentinel, sentinels the story of megalith. Megalith के बारे में थोड़ा बात करेंगे, जो कि हम बोरियल्स के बारे में बात कर रहे थे। The stone builder जो बोल्डर होता है वाज नोन एज मेगालिथ। बड़ा बड़ा बिग ह्यूज ये सब स्टोन को बोला जाता है मेगा। मेगा मतलब बड़ा, लिथिक मतलब स्टोन, बड़ा stone, megalith. These were carefully arranged by people and were used to mark burial sites. Burial site जहाँ कि हम श्मशान घाट जो कहते हैं। Generally the dead, dead, dead were buried, जो मृत, जिसका मृत्यु हो जाता था, जो, आ, मरण शरीर को, मृत शरीर को रखा जाता था उधर। डिस्टिंक्टिव पॉट्स एक जगह में जिसका ब्लैक और रेड वायर होता था, right, black colour, red, black नहीं तो रेड कलर का होता था। ये बात देखा गया है। Also around are tools, weapons and irons, sometimes skeleton of horses, horse equipment and ornaments और स्टोन गोल्ड। ये डेड बॉडी के साथ कभी-कभी रखा जाता था, स्टोन टूल्स रखा जाता था, कभी-कभी गोल्ड रखा जाता था, ऑर्नामेंट्स रखा जाता था। तो ये सब, अ, उनको ये मानना था कि ये नेक्स्ट जन्म में ये सब यूज करेंगे, ऐसे बोल के वो सब रख लेते थे। कभी-कभी खाना रखा जाता था, पानी रखा जाता था, और बाल को सही करने के लिए कॉम्ब रखा जाता था, ऐसा ही होता था। Number 5, the practice of erecting megaliths began about 3000 years ago. ये जो सिस्टम था मेगालिथ का 3000 साल से पहले ऐसा सिस्टम था। तो ये बहुत ज़्यादा देखा गया है डेक्कन के जगह में, साउथ इंडिया में देखा गया है, नॉर्थ ईस्ट देखा गया है, कश्मीर में भी देखा गया है। तो ये सब जगह में ज़्यादा देखा गया है भारत में। Then finding about social differences, समाज में क्या क्या डिफरेंसेस कैसा था, अलग तरीका कैसा था। आर्कियोलॉजिस्ट जो हैं, जो कि हिस्टोरियंस का एक टाइप होते हैं, जो कि, आ, मिट्टी के, मिट्टी को गड्ढा करके या मिट्टी को खोद के इंफॉर्मेशन कलेक्शन करते हैं, उनको मिला है स्केलेटन्स, और ये जो डेड पर्सन का स्केलेटन मिला है, क्योंकि मिट्टी उखाड़ते उखाड़ते उनको स्केलेटन मिला है। कभी-कभी देखे हैं more objects are found on the grave than in another. एक जगह में देखे को एक स्केलेटन मिला, कभी-कभी कोई कोई गड्ढा में बहुत ज़्यादा स्केलेटन भी देखने के लिए मिला। ऐसा एक जगह है Brahmagiri, here one skeleton was buried with 33 gold beads. Bead का मतलब जो माला होता है ना, माला गार्लैंड यूज, अ, करने के लिए जो यूज होता है वो 33 गोल्ड बीड्स, 33 गोल्ड का, और 2 स्टोन बीड्स, 2 स्टोन का माला, 4 कॉपर बैंगल्स, कॉपर जो होता है उसका बैंगल, बैंगल जो चूड़ी पहनते हैं, एंड वन कॉन्च शेल, ये सब रखा गया था डेड बॉडी के पास। देखो कैसा। Other skeletons have only few pots, और कहीं कहीं जगह में सिर्फ छोटा छोटा कटोरा रखा गया था। इसका मतलब ये है जहाँ ज़्यादा चीज़ मिलता है, जहाँ गोल्ड मिलता है, जहाँ, अ, कॉपर मिलता है, वो इंसान अमीर होगा, उनका परिवार वाले अमीर होंगे। और जिस जहाँ छोटा छोटा कटोरा सिर्फ मिलता है, फ्यू पॉट्स, उनका परिवार लोग गरीब होंगे। प्रसाद पता चल रहा है। These finds suggest that there was some differences in status among the people. लोगों का स्टेटस कहीं किसी किसी का बहुत हाई था, किसी किसी का लो था। Some were rich लिखा गया है देखो, some were rich, others poor, some were chiefs, others were followers. Rich अमीर, पुअर गरीब, चीफ जो लीडर और फॉलोअर्स जो फॉलो करते हैं उनको। तो ऐसा भी सोसाइटी में उस समय में था। क्लियर? आगे देखते हैं। ये जो मैप आपका किताब में है, map number 2, important archaeology sites जो है, इसमें देखो ट्रायंगल का पालियोलिथिक साइट्स बताया गया है और ब्लू कलर का नियोलिथिक बताया गया है, मेगालिथिक है और अर्ली विलेजेस है, मॉडर्न सिटीज है। ठीक है, तो पालियोलिथिक जो है, जो ओल्ड स्टोन एज, पालियो हम आपका किताब में है, पालियो मतलब ओल्ड, लिथिक स्टोन एज। फिर, उम, neolithic new stone age, megalithic तो बहुत बड़ा पता है आपको। फिर एक मिडिल वाला है मेसोलिथिक, पालियोलिथिक पुराना, मेसोलिथिक मिडिल, नियोलिथिक नया, ये नया स्टोन एज है। तो किताब में आप देख सकते हैं, आ, हम पढ़ेंगे जैसे कि भीमबेटका जो कि एक पालियोलिथिक का जगह है, हंसगी एक ठो है, कुरनूल केव है। ठीक है, अभी हम पढ़ने जा रहे हैं एक जगह जो कि, अ, अर्ली विलेज का जगह है, इनाम गांव के बारे में, मिडिल में जो है इनाम गांव के बारे में हम कुछ देर बाद पढ़ेंगे वो वाला। Were some burial spots meant for certain families, इसमें बताया गया है जो बरियाल है कहीं कहीं फैमिली मेंबर्स सब होते थे क्या, मतलब एक साथ 10-12 ऐसे कुछ देखते हैं। Sometimes megaliths contain more than one skeleton, very right. कभी कभी देखा गया है जो गड्ढा में रखा जाता है मेगालिथ, अ, के समय में एक जगह में एक से ज़्यादा स्केलेटन भी देखने के लिए मिला है। This indicates that people perhaps belonging to the same family, इसका मतलब ये है सेम परिवार का जो डेड बॉडी होता था एक ही जगह में वो लोग, अ, अंडरग्राउंड जो होता है उसके, अ, गड्ढा बना के, अ, पत्थर का वो कवर अप कर देते थे और सेम प्लेस में भी रखा जाता था सेम टाइम में। आ, नहीं सेम टाइम तो नहीं हो सकता क्योंकि किसी का डेथ आज हुआ तो किसी का डेथ 5 साल से पहले हुआ था, किसी का 10 साल के बाद होगा, लेकिन जगह सेम था। The bodies of those who died later were brought into grave through the, Pot holes, pot holes जो होता था उसमें बॉडी को लाया जाता था। स्टोन सर्कल, स्टोन से सर्कल किया जाता था बोल्डर्स में, क्या आपके किताब में पिक्चर है देख सकते हो। प्रोबेबली हम भी दिखा देंगे। Probably served the sign spot, ये पत्थर इसलिए ऊपर रखा जाता था कि ये सिंबल रहता था कि इस जगह में ये जमीन के अंदर डेड बॉडी को रखा गया है, बरियल साइट हम कह सकते हैं, श्मशान घाट। Number 5, for this reason people could return to the same place whenever they wanted to. तो ये जब सिंबॉलिक रह जाता था, पत्थर रख देते थे, अब नेक्स्ट टाइम जब उनका परिवार का कोई किसी का डेथ हुआ तो उसी जगह में आके वो बरीड कर देते थे या ज़मीन के अंदर रख लेते थे। क्लियर? ये स्पेशल जब, जब मैं इनाम गांव के बारे में बात कर रहा था, इनाम गांव हम थोड़ा और एक बार देख लेंगे। ये रहा इनाम गांव, मिडिल में इनाम गांव, राइट। हम देखेंगे this is a site on the river Ghod, a tributary of Bhima. River Ghod के पास ये अवस्थिति उसका है। It was occupied between, uh, 3600 and 2700 years ago. लगभग इसी साल के अंदर ही मिला है ये जगह, मतलब आइडेंटिफाइड किया गया है। Here adults were generally buried on the ground. Adult जो होते थे, जो युवा होते थे, यंग पीपल जो होते थे, उनको, अ, जमीन के अंदर, अ, रखा जाता था और उसके ऊपर कवर दिया जाता था स्ट्रेट करके, और उनका जो सर था, उनका जो हेड था, नॉर्थ साइड को करके रखा जाता था। Sometimes burials were within the houses. कभी-कभी लोगों का घर के अंदर ही डेड बॉडी को रख लेते थे, ऐसा भी देखने के लिए मिला है। Vessels that probably contained food and water were placed with the dead body. जैसे कि मैं पहले से बताया हूँ, डेड बॉडी के पास कुछ खाना भी रखते थे, वेसल जो पॉट में पानी भी रखते थे। उनको ये विश्वास था कि नेक्स्ट वाला जो जन्म है वो डेड बॉडी फिर जिंदा होगा और ये सब चीज़ को खाएगा, ऐसा भी सोच था उनका। ये आप देख सकते हो ये मैप को और एक बार। ऑक्यूपेशन एट इनाम गांव, इनाम गांव में लोग क्या-क्या काम सब करते थे। आर्कियोलॉजिस्ट जो हैं उनको बहुत सारे जगह में व्हीट मिला है, ये सब क्रॉप्स हैं, बार्ली मिला है, राइस मिला है, पल्सेस, मिलेट, पीज, सीसम, ये सब मिला है। इसका मतलब ये है कि वो एग्रीकल्चर करते थे। कभी-कभी ये भी मिला कहीं कहीं जगह में bones of number of animals, animal को भी मिला है बोन, जो हड्डियाँ, स्केलेटन, जो कि इसका मतलब ये है वो लोग नॉनवेज भी थे, नॉनवेज भी खाते थे, यूज करते थे। और कुछ थे, these include cattle, buffalo, goat, sheep, dog, horse, ass, pig, sambar, spotted deer, black buck, antelope, hare, mongoose, ये सब तरीका का क्या थे एनिमल्स, ये सब खाते थे। कोई कोई एनिमल को घर में रखते थे, जैसे कि डॉग हुआ, क्लियर। और जो वाइल्ड एनिमल होते थे वो नहीं रखते थे, क्योंकि टाइगर को रखेंगे तो टाइगर खा जाएगा ना उनको। तो उनको एक्सपीरियंस से पता चलता था कि कौन सा वाइल्ड एनिमल है और कौन सा टेम्ड है, या हम कह सकते हैं डोमेस्टिक एनिमल।
और फिश भी खाते थे, टर्टल भी रखते, मतलब वो पकड़ते थे, क्रोकोडाइल का यूज भी करते थे वो, बर्ड्स का भी। सो ये रहा नंबर 4, दिस इज एविडेंस। ये सब सबूत मिला है आर्कियोलॉजिस्ट को, हिस्टोरियंस लोगों को कि फ्रूट्स सच एज बीर, आंवला, जामुन, डेट, फ्रूट्स भी वो लोग खाते थे, varieties of berries are collected. तो ऐसे उन लोगों का ज़िंदगी, वो लोग बहुत बढ़िया से ज़िंदगी जी रहे थे। So dear viewers, this is all about the chapter. Once again we'll meet in the next video, next chapter. Till that, take care of your studies. Thank you all.